हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपके लिए लेके आए हैं जो घर की ही बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपकी तबीयत को, आपकी बॉडी को बिल्कुल फिट और बिल्कुल ठीक कर सकती हैं। शायद आपको पता नहीं होगा उन चीज़ों के बारे में, तो उसी के लिए आज आपको हम बहुत ही अच्छी जानकारी देंगे कि आप घर में रखी हुई चीज़ों से कैसे बिल्कुल फिट रह सकते हैं, कैसे आपकी बॉडी को सही मेंटेन रख सकते हैं। और दोस्तों video पूरा एंड तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा video अच्छे से समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये है ये है चिया सीड्स बोलते हैं इसको, और ये मार्केट में बिल्कुल ईजिली मिल जाती है। और ये दो प्रकार की होती है दोस्तों। तो ये एक तो बिल्कुल काली जो ब्लैक होता है ना उस तरीके की होती है, इसको चिया सीड्स बोला जाता है, और एक ये थोड़ी सी भूरा कलर की होती है। तो दोस्तों ये हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। सबसे पहले तो हमारी जो स्किन को बहुत ही ज़्यादा ग्लो, जो स्किन स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा ग्लो आता है और इससे स्किन भी बहुत ही ज़्यादा जो कलर है वो साफ होता है। और ये हमारा weightloss करने में बहुत ही ज़्यादा गुणकारी चीज़ है, क्योंकि इससे बहुत ही जल्दी से weightloss होता है और ये हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा एनर्जी देती है। ये चीज़ बहुत ज़्यादा ताकतवर होती है, बहुत ज़्यादा ताकत आती है इसको खाने के बाद में, और बॉडी में बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है। तो आपको लेना किस तरीके से है वो भी हम जानकारी पूरे video में बताएंगे, क्योंकि इसके लेने के भी नुकसान भी हैं तो फ़ायदे भी हैं। तो आपको लेना किस तरीके से है दोस्तों इसको, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पानी के अंदर दो चम्मच डाल दिया है चिया सीड्स के। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको बिल्कुल भी सूखी बिल्कुल भी नहीं लेना है, नहीं तो ये इसमें पानी चाहिए, क्योंकि जब आप पानी में डालेंगे तो ये फूल जाती है, इसका साइज़ डबल हो जाता है। तो अगर आप वैसे ही इसको ले लेंगे बिना बिना पानी में भिगोए तो आपके पेट में जाके नुकसान भी कर सकता है, क्योंकि इसको पानी ज़्यादा चाहिए, पानी की मात्रा ज़्यादा चाहिए इसको। तो इसलिए आपको जब भी इसको लेना है तो इस तरीके से आप पानी में डाल करके दो घंटे पहले भिगो दें और इसके बाद में इसका जो साइज़ है वो डबल हो जाएगा इस तरीके से। अगर दोस्तों आप वेट के लिए ले रहे हैं तो इस तरीके से आप ज़्यादा पानी में भिगोए और ये देख सकते हैं इसके दाने कितने फूल गए हैं। तो इनका जो साइज़ है ये देख सकते हैं डबल हो जाता है इस तरीके से। अगर आपको चेहरे पे लगाना है तो कम पानी में भिगोइए, क्योंकि कम पानी में फूल भी जाएगा और ये पिस भी जाएगा। तो कम पानी में जब आप भिगोएंगे तो इसको पीस करके आधा चम्मच दूध में मिला करके आप इसको फेस पे के हिसाब से लगा सकते हैं। चेहरे के ऊपर, हाथों के ऊपर आपको जहाँ लगाना है उसको लगा सकते हैं, क्योंकि स्किन को भी बहुत ज़्यादा साफ रखती है और बहुत ही ज़्यादा ग्लो मारता है इसको इसको लगाने के बाद में, और बिल्कुल आपका चेहरा एकदम साफ हो जाता है। और ये पेट में जब खाएंगे ना तो पेट में भी बहुत ही ज़्यादा गुणकारी करेगा, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे मैंने लिया है पानी। तो आपको मैं दूसरा तरीका बता रही हूँ कि लेना आपको किस तरीके से है। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ कप पानी का लिया है। तो पानी को हम अच्छे से गर्म करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं पानी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो दोस्तों कई चीज़ें ऐसी होती है कि आपको पता नहीं होता कि और आपके बॉडी के लिए वो कितना ज़्यादा फ़ायदा करती है, शायद आपको मालूम नहीं होता है। तो यहाँ पे जो मैंने चिया सीड्स को भिगोया था उसको मैंने इसमें डाल दिया है और ये देख सकते हैं इसका कलर इस तरीके का हो जाता है और ये फूलने के बाद में डबल हो जाता है। तो ये है वेट के लिए। अगर आपको बहुत जल्दी weightloss करना है और आपकी बॉडी में अगर आप वैसे ताज़ा फ्रूट नहीं खा सकते हैं तो ये अगर आप रोज़ में लेंगे तो आपकी बॉडी में एनर्जी भरपूर रहेगी और आपको ज़्यादा भूख भी नहीं लगने देगी, क्योंकि ये जो एनर्जी आपको चाहिए ना वो ये चीज़ आपकी पूरी बॉडी में एनर्जी देगी, क्योंकि ये चिया सीड बहुत ज़्यादा गुणकारी होती है हमारे शरीर के लिए, हड्डी मजबूत करने के लिए और भी बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं दोस्तों। जितने इसके फ़ायदे बताऊंगी उतने आपको कम लगेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शरीर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा गुणकारी चीज़ है ये, और weightloss करने में तो बहुत ही ज़्यादा गुणकारी चीज़ है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से उबाल आ चुका है और उबाल आने के बाद में मैंने गैस को कर दिया है बंद। तो ये और भी ज़्यादा फूल चुके हैं, देख सकते हैं। बट आपको एक ध्यान, एक चीज़ का तो विशेष तौर से ध्यान रखना है कि इसको आपको बिना भिगोए बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि ये नुकसान भी जितना ये फ़ायदा करेगा उतना नुकसान भी कर सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दो ले लिए हैं गिलास। तो आप जब भी चेहरे के लिए भी लें तब भी आप इसको भिगो करके लेना है, या आप weightloss के लिए लेते हैं तब भी आपको भिगो करके ही लेना है ये। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको गिलासों में डाल दिया है। तो इसको ज़्यादा गर्म भी नहीं पीना है दोस्तों, हल्का गर्म हो जाए ना, हल्का गुनगुना गर्म, तब आपको इसको पीना है। और ये बिल्कुल जैसे दाने होते हैं ना, जैसे तुलसी के दाने जैसे, वैसे बिल्कुल छोटे-छोटे दाने आते हैं। तो ये तो थोड़े से ये दो टाइप की आती हैं दोस्तों, जो मैंने बताई है। एक तो बिल्कुल ब्लैक आती है और एक थोड़ा सा भूरा कलर का आता है। तो आपको कौन सी वाली लेना है, आपको ये वाली लेना है, क्योंकि ये weightloss करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। अगर आपको इस तरीके से नहीं इसको अच्छा लगता है पीने में तो आप किसी भी जूस के साथ में भी इसको डाल करके पी सकते हैं, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना दोस्तों बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ये बिल्कुल भी इसका जो टेस्ट है बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगता, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, कोई भी पी सकता है इसको। तो दोस्तों ये weightloss करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, आपके कम समय में और ज़्यादा weightloss बहुत जल्दी से करता है ये। तो दोस्तों video अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए।